अक्सर काफ़ी सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि सर बीडीएस का स्कोप है या नहीं, या फिर जो स्टूडेंट अभी बीडीएस कर रहे हैं उनके दिमाग में भी ये सवाल आता है कि हम बीडीएस कर तो रहे हैं लेकिन आगे क्या होगा इसका। और ऑब्वियस सी बात है, जब मैं अभी बीडीएस कर रहा था मेरे भी दिमाग में ये सवाल आते थे। और मुझे अभी भी याद है, मैं फर्स्ट ईयर के अंदर था और मैं कुछ ये समझिए चार या पाँच दिन ही हुए थे मुझे कॉलेज में आए हुए, मुझे एक सीनियर मिला। तो मेरे करंट सीनियर से मैंने पूछा कि बॉस कोई स्कोप है क्या इसके बाद, आपने क्या सोचा है? <laughs> और, और उसने बहुत गंदी सी शक्ल बनाई जो मुझे अभी ध्यान आ गई और बोला अरे कोई स्कोप नहीं है। तो फिर मैं, मेरा अगला सवाल था तो फिर आप क्यों कर रहे हो, आपके फादर तो डॉक्टर है तो आप क्यों कर रहे हो? तो बोला अरे यार कुछ तो करना ही था ना। तो ऐसा उनका कुछ जवाब होता था। और मैं काफ़ी सारे सीनियर्स के साथ इंटरेक्शन में था। कुछ सीनियर्स काफ़ी अच्छा कर गए और मोस्ट ऑफ द सीनियर्स जो नेगेटिव रहते थे वो इतना अच्छा नहीं कर पाए, वो वहीं के वहीं रह गए। और आज भी जब मैं उन्हें देखता हूँ या उनसे मिलता हूँ तो मुझे समझ में आती है कि हाँ वो क्यों आ, इस जगह पर है और वो क्यों इतना सक्सेसफुल नहीं हो पाए लाइफ में जितना उन्हें हो जाना चाहिए था। देखिए, सारा जो भी खेल होता है ना वो विजन का होता है। ये मैंने अपने आ, पूरे थ्रू आउट द जर्नी सीखा है। मुझे भी प्रैक्टिस में आए हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, मैं बहुत ही यंग डेंटिस्ट हूँ अभी मार्केट के अंदर। लेकिन मैंने एक चीज़ नोटिस करी है कि लोग सक्सेसफुल इसलिए नहीं हो पाते क्योंकि उनका विजन ऐसा नहीं होता। वो सामने वाले इंसान की बात सुनकर या किसी और के बहकावे में आकर या किसी और के इन्फ्लुएंस में आकर ऐसा कर देते हैं। लाइक जैसे मैं कॉलेज टाइम में पूछता था अपने सीनियर से कि आप आप क्या करेंगे, तो उनका मोस्टली रिप्लाई क्या होता था, नेगेटिव आता था कि आ, कुछ नहीं रखा है इन सब चीज़ों में। तो मुझे ये चीज़ पता थी कि मुझे किससे बात करनी है और किससे नहीं करनी है। मुझे पता था कि अगर इस इंसान को अभी से ही इतनी नेगेटिविटी है तो मुझे इस थॉट से दूर रहना है, क्योंकि मैं अपने थॉट प्रोसेस को पॉजिटिव रखना चाहता हूँ। और मैं सच बताऊँ, मुझे रेयरली ही कोई ऐसा सीनियर मिला था जिसका थॉट प्रोसेस पॉजिटिव था इन चीज़ों को लेकर। But yeah I was very positive. मेरा बैकग्राउंड ऐसा नहीं है कि मेरे पेरेंट्स डॉक्टर हैं या uh, मेरे कहीं किसी ने कोई जान पहचान में डेंटिस्ट है, ऐसा कोई भी नहीं है। मैं अपनी पूरी फैमिली के अंदर ही फर्स्ट डॉक्टर हूँ, पूरी फैमिली के अंदर। तो गाइडेंस की तो बात छोड़ ही दो, तो मुझे गाइडेंस की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती थी उस समय, लेकिन कोई गाइड करने वाला होता नहीं था। लेकिन मुझे ये चीज़ पता थी कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे नेगेटिव थॉट्स को तो अपने दिमाग में लेकर नहीं आना है, क्योंकि अगर मैं ऐसे लोगों के साथ रहूंगा, ऐसे इन्फ्लुएंस में रहूंगा तो मेरा कुछ भी नहीं होना जाना। अब बात करते हैं मेन टॉपिक की कि स्कोप है भी या नहीं। देखो, हिंदुस्तान की जनसंख्या 130 करोड़ है, ठीक है।
और इन सब लोगों के मुंह के अंदर दांत हैं। अगर दांत है तो अच्छी बात है, क्योंकि जिनके मुंह में दांत है उनको डेंटिस्ट की ज़रूरत है, और अगर दांत नहीं है तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि जिनके मुंह में दांत नहीं है उन्हें भी डेंटिस्ट की ज़रूरत है। तो लोगों के मुंह में दांत हो या ना हो, उन दोनों कंडीशंस के अंदर उनको डेंटिस्ट की ज़रूरत है। अब अगर मैं स्पेसिफाई करूं तो दोनों कंडीशन में अच्छे डेंटिस्ट की ज़रूरत है। देखिए हमारा माइंडसेट कैसे बनता है मैं उस बारे में बताता हूँ, क्योंकि स्टार्टिंग से हमें इस तरीके से नर्चर किया जाता है कि हम उल्टी दिशा में सोचने लग जाते हैं। लाइक जब हम टेंथ क्लास में पढ़ते हैं, मैं मेरी बात कर लूँ, मैं टेंथ क्लास में पढ़ता था तो मैं मेरे फादर मुझे कहते थे कि बस टेंथ क्लास कर ले, उसके बाद तो लाइफ सेट है। मैं बोलता था ठीक है टेंथ क्लास कर लेते हैं। उसके बाद टेंथ क्लास किया, पर मुझे इतना कोई खास चेंज नहीं दिखा मेरी लाइफ के अंदर। मैंने बोला तो सब पहले जैसा ही है। फिर मैंने आगे बात करी, मैंने बोला अब क्या, तो बोला बस अब ट्वेल्थ कर लो, ट्वेल्थ के बाद तो सब बढ़िया है, एकदम सेट है लाइफ। ठीक है ट्वेल्थ भी कर लेते हैं। ट्वेल्थ हो गई, पर अभी भी कुछ मेजर चेंज नहीं लगा। अभी भी मुझे ऐसा नहीं लग रहा था कि मैं बहुत मज़े कर रहा हूँ, ऐसा लग रहा हाँ ठीक है ट्वेल्थ हो गई। अब फिर कॉलेज में एडमिशन हुआ, तो बोला बस अब बीडीएस कर लो, एक बार डॉक्टर बन गए ना बस उसके बाद तो लाइफ सेट है, उसके बाद तो सब बढ़िया है। और आसपास के लोग भी सब यही कहते थे कि अरे वाह बेटा तुम तो डॉक्टर बनने वाले हो, अरे वाह बेटा तुम तो ये बनने वाले हो। तो ऐसा ऑरा क्रिएट किया जाता है हमारे सामने, ऐसी चीजें क्रिएट की जाती है कि हमें लगता है हाँ यार क्या पता कुछ बढ़िया काम होने वाला है, मतलब मजा आ जाएगा, हो सकता है डॉक्टर बन जाऊं तो। लेकिन असलियत बात बताऊं क्या हुआ, जब मैं बीडीएस करके निकला, जब मैंने कॉलेज के बाहर अपना पहला कदम रखा, तब मेरी जो फर्स्ट फीलिंग थी ना, पता है क्या थी? यार डॉक्टर तो बन गया, लेकिन ऐसा फील नहीं आ रहा कि मैं डॉक्टर बन चुका हूँ। यानी कि मेरे हाथ में एक डिग्री है जिस पे लिखा है कि या डॉक्टर सुनील, बट मुझे खुद को अंदर से फील नहीं हो रहा था कि हाँ मैं डॉक्टर बन चुका हूँ, बिकॉज मैंने वो चीज़ अटेन नहीं करी थी। अभी सब जो चल रहा था वो सिर्फ पब्लिक लेवल पर चल रहा था कि हाँ लोगों को दिखने के लिए मैं डॉक्टर बन चुका हूँ, लेकिन अभी तक मुझे खुद को अंदर से फील नहीं आ रहा कि मैं डॉक्टर बन गया हूँ। और यहीं पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि शुरू से लेकर एंड तक tenth class, twelfth class, college life, college के पाँच साल, उसके बाद जब हम डिग्री लेके निकलते हैं, हम सब उसी पल का वेट कर रहे होते हैं कि बस अब तो लाइफ सेट हो गई, जो कि हमें स्टार्टिंग में बताया जाता था कि ये कर लो तो लाइफ सेट हो जाएगी, लेकिन अभी भी वो फील नहीं आया कि लाइफ सेट हो गई है। और अभी भी हम चौबीस पच्चीस साल के हो चुके हैं, लेकिन अभी तक वो फील नहीं आ रहा कि यार लाइफ सेट हो गई।
देन स्टार्ट होता है लाइफ का असली स्ट्रगल, जब हमें दुनिया का सामना करना पड़ता है, जब हमें फील्ड में उतरना पड़ता है कि हाँ अब अब तुम्हें काम करना है। जब हम काम करते हैं तब हमें पता चलता है कि अभी तो हमें बहुत कुछ सीखना है, अभी तो बेसिक काम सीखना है हमें, अभी हमें अपना नाम जमाना है, अब तो क्लिनिक खोलना है, अभी पैसा कमाना है। तो यहाँ पे स्ट्रगल चालू होता है और जब स्ट्रगल चालू होता है तब हम क्या करते हैं, हम फ्रस्ट्रेट होते हैं, यार हमें तो बताया गया था कि हमारी लाइफ सेट हो जाएगी लेकिन अभी तक तो सेट हुई नहीं। फिर हमारे दिमाग में वही सवाल आते हैं जिसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि यार Dentistry का स्कोप है भी या नहीं, और जो मैंने किया है वो सही किया है या नहीं। ये सवाल आना लाजमी है। तो मैं यही कहूँगा अगेन, अच्छे डेंटिस्ट की हमेशा वैल्यू है। अगर आप ये सोचो कि मैं एक डेंटिस्ट बन गया, मुझे काम वाम कुछ नहीं आता, मैं जाके एक जगह पर बैठ जाऊँ ऑफिस में और मुझे आराम से कोई महीने के पचास हज़ार रुपये दे दे, तो ये बिल्कुल मिथ है, ऐसा कभी नहीं होने वाला। अगर आप डेंटिस्ट हैं, आप डॉक्टर बन चुके हैं, तो आपको काम करना पड़ेगा और आपको काफ़ी लंबे समय तक काम करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप बस बैठे रहेंगे और आपके पास पैसा आएगा। वो तब होता है जब आपने बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली होती है। आपको अपनी लाइफ के किसी न किसी टाइम पर मेहनत करनी पड़ेगी। या तो आप स्टार्टिंग में मेहनत कर लो कि आपने स्टार्टिंग में मेहनत करके अपना क्लिनिक जमा लिया या जो भी गवर्नमेंट जॉब निकाल लिया, एक्स वाई जी आप जो भी करना चाहते हो लाइफ में आपने उसको मेहनत करके अचीव किया। या फिर आपने सोचा ठीक है जैसा चल रहा है चलने दो, मैं बाद में मेहनत कर लूँगा, तो आप आने वाले पूरे टाइम में मेहनत करते हो। तो ये सारी चीज़ें आप पर डिपेंड करती है कि आप अपने लाइफ के किस पॉइंट पे जाकर मेहनत करते हो, क्योंकि मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, इसका कोई ऑल्टरनेट नहीं है। और जो ये चीज़ कहते हैं कि डॉक्टर बन जाओ उसके बाद लाइफ सेट है, ये सरासर झूठ है। लाइफ सेट नहीं है। लाइफ सेट तब होती है जब आप मेहनत करके उस मुकाम पर पहुंचते हो, क्योंकि एक्चुअल जो जर्नी है ना वो आपकी कॉलेज के बाद स्टार्ट होती है। कॉलेज टाइम तक तो आपके मज़े चल रहे होते हैं कि हाँ आपको पढ़ना है, आपको काम सीखना है, दैट्स इट, आपके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं होती। लेकिन आफ्टर कॉलेज आपके ऊपर काफ़ी सारी जिम्मेदारियां आ जाती हैं, आपको वो चीज़ प्रूव करनी होती है कि yes you are a doctor. अब क्या होता है, आपके पास रिलेटिव्स आते हैं, आपके पास जान पहचान वाले लोग आते हैं। अगर इस सिचुएशन में आपको काम नहीं आता तो आपके अंदर एक डिप्रेशन क्रिएट होता है, क्योंकि पाँच साल तो आपको सारे रिश्तेदार हर फंक्शन में बुला के बोलते हो अरे ये तो डॉक्टर साहब हैं। मतलब जब आप फर्स्ट ईयर में हो तो आपको सुनने में कितना अच्छा लगता है, अरे ये तो डॉक्टर साहब हैं। सेकेंड ईयर तक भी सुनने में अच्छा लगता है, थर्ड ईयर तक आते आते आपको होश आ जाता है कि हाँ यहाँ पे यार लाइफ इतनी सीधी भी नहीं है, थोड़ा सा स्ट्रगल है। फाइनल ईयर तक आते आते आप अवेयर हो जाते हो कि हाँ यार लाइफ में कुछ करना पड़ेगा। इंटर्नशिप होती है, आप अपने हाथ पैर मारते हो एमडीएस के लिए, गवर्नमेंट जॉब के लिए या फिर क्लिनिकल वर्क सीखने के लिए। ये इंटर्नशिप के टाइम की बात होती है।
और अक्सर लोगों का ये भी सवाल होता है कि बीडीएस करने के बाद कितना कमा सकते हैं। कमाने की कोई लिमिट नहीं होती है। आपके हाथ में जितनी स्किल्स होंगी ना, आप उतना ही अर्न करोगे। अगर आपने बीडीएस कर लिया और आपको बेसिक काम नहीं आता है तो आप ये उम्मीद मत लगाना कि आप बहुत ही अच्छा कमा लोगे, क्योंकि अभी जो दुनिया है ना वो काफ़ी प्रैक्टिकल है। तो आप कुर्सी पे बैठ के नॉर्मल प्रिस्क्रिप्शन लिख के पैसे नहीं कमा सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपका मेन काम वर्किंग का है। आपको प्रोसीजर्स को परफॉर्म करना पड़ता है और प्रोसीजर को बिल्कुल प्रिसाइजली परफॉर्म करना पड़ता है, तब जाके आप एक अच्छे डेंटिस्ट बनते हो एंड उसके बाद आप अर्न करते हो। तो आपको कोई ना कोई वैल्यू तो प्रोवाइड करनी पड़ेगी ना, तभी उसी के लिए तो आप चार्ज कर सकते हो सामने वाले से। तो बिल्कुल प्रैक्टिकल सी बात है ये कि अगर आप काम सीख लेते हो तो आप अच्छे डेंटिस्ट बनोगे। अगर आप काम नहीं सीखते हो तो आप ये मत समझना कि आपको कोई बैठे-बैठे कोई सैलरी दे देगा और आप कमा लोगे। हाँ, अगर आपकी कोई जैक है, आप कहीं पे कोई जैक लगा के किसी जगह पर लग जाते हो किसी पोजीशन पे, वो बात अलग है, लेकिन जैक हर किसी की नहीं होती है। मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं। अब उस चीज़ के बारे में डिस्कशन करने का कोई सेंस नहीं है यहाँ इस वीडियो में, लेकिन ऐसे भी लोग होते हैं। मेरी खुद की आंखों के सामने मैंने ऐसा होते हुए देखा है, बट इट्स ओके। हमें हमारा देखना है कि हमें एक्चुअल में क्या करना है, हमारे पास क्या-क्या पावर्स हैं, हम कितने कैपेबल हैं या हमारे अंदर कितनी क्षमता है चीज़ों को सीखने की, कोप अप करने की और चीज़ें करने की। तो मैं यही कहूँगा बीडीएस का स्कोप है, बट आपको उस काम में इंटरेस्ट होना चाहिए, आपको ये चीज़ करने में इंटरेस्ट होना चाहिए। इसके अलावा जो भी मेरे बैचमेट्स हैं या फिर मेरे जो जूनियर्स हैं, वो मुझे ये कहते हैं कि आपने बहुत ही कम टाइम में ये सारी चीज़ें अचीव कर ली, बहुत ही कम टाइम में अपने क्लिनिक को सेटअप कर लिया और बाकी सारे प्रोसीजर सीख लिए। जस्ट बिकॉज उसका रीज़न ये है कि मैंने हर काम को चैलेंज की तरह लिया। मुझे आरसीटीज करने से डर लगता था, तो मैंने ये चैलेंज लिया कि अब मैं आरसीटी को इतना अच्छे से परफॉर्म करूंगा कि मुझे उससे डर लगना बंद हो जाए। मुझे एक्सट्रैक्शन से डर लगता था, तो मैंने ये सोचा कि मैं इतने अच्छे से इसको सीखूंगा, चाहे किसी भी डेप्थ तक जाके मुझे पढ़ना पड़े या फिर मुझे सीखना पड़े या किसी के पास जाके सीखना पड़े, मैं इस चीज़ को सीखूंगा और अपने इस डर को हटाऊंगा। तो मैं इन सारी चीज़ों को चैलेंज की तरह लेता रहा और एग्रेसिवली मैंने इस गोल को डिसाइड करके उस पर काम किया। मैं ये सोच के नहीं बैठा, जैसे कि मैं बात करता हूँ कुछ लोगों से तो वो कहते हैं कि आ, मतलब अगर उनकी एक आरसीटी फेल हो गई है, एक आरसीटी अच्छे से नहीं हुई, तो वो डिप्रेस हो जाते हैं एंड फिर वो सोचते हैं कि अब हमसे कभी नहीं हो सकता। तो ये कभी ना होने वाली चीज़ ना दिमाग में नहीं आनी चाहिए। हर चीज़ हो सकती है, बट आपको उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं, जिस काम में मेहनत ज़्यादा है ना, जो काम आपको बहुत मुश्किल से आता है ना, या कोई स्किल ऐसी है जिसको सीखने में बहुत मेहनत लगती है, उस स्किल की वैल्यू मार्केट में सबसे ज़्यादा होती है। आप खुद ही देख लीजिए, अगर हम एक्सट्रैक्शन की बात करें, दांत निकालने की बात, नॉर्मल एक्सट्रैक्शन की प्राइस कम रहती है, लेकिन सर्जिकल एक्सट्रैक्शन की प्राइस ज़्यादा रहती है, because it requires a specific skill. उसको सीखने के लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने पड़ते हैं, एक्स्ट्रा स्किल एक्वायर्ड करनी पड़ती है। और अगर 10 डेंटिस्ट बैठे हैं और उनमें से एक डेंटिस्ट को सर्जिकल एक्सट्रैक्शन करना आता है तो उसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली ज़्यादा ही होगी। इसी तरीके से अगर आप इम्प्लांट्स की बात करें, जो बेसिक प्रोसीजर कर रहा है और जो इम्प्लांट कर रहा है, तो इम्प्लांट जो स्किल है उसको सीखने में आपको मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है, आपको अपना टाइम डेडिकेट करना पड़ता है, पढ़ना भी पड़ता है उसके लिए अलग से, तब जाके आप इम्प्लांट्स कर पाते हो। और आप अगेन देखिए उस स्किल की वैल्यू ज़्यादा है। तो जिस चीज़ को सीखने में मेहनत ज़्यादा लगती है, टाइम ज़्यादा लगता है, एफर्ट ज़्यादा लगते हैं, उस स्किल की वैल्यू भी ज़्यादा होती है। तो आप, आपको अगर कोई काम करने में कभी मुश्किल हो ना Dentistry में, आप सोचो ना यार आरसीटी बहुत मुश्किल है, तो आप इसको एक ब्लेसिंग की तरह लिया करो कि हाँ अच्छी बात है कि आरसीटी मुश्किल है, क्योंकि अगर मैंने आरसीटी सीख ली तो फिर मैं स्किलफुल डेंटिस्ट बन जाऊंगा और फिर मैं इसके लिए एक अच्छा चार्ज ले सकता हूँ। हो सकता है किसी और को इतनी अच्छी आरसीटी नहीं आती हो। सो, अगर आप इस माइंडसेट के साथ चलेंगे ना तो फिर आप आगे बढ़ जाएंगे। तो मैं अगेन उन्हीं सीनियर्स की तरफ आऊँगा जिन्होंने कॉलेज टाइम में मुझे बोला। मेरे मन में उनके लिए अभी भी रेस्पेक्ट है, मैं ऐसा नहीं कह रहा, लेकिन मैं सिर्फ माइंडसेट की बात कर रहा हूँ उनके, कि उनका माइंडसेट उस टाइम ऐसा था तो वो आज अभी भी उसी जगह पर है, वो क-, आगे बढ़ नहीं पाए हैं अपनी लाइफ में। मैं आज भी उन्हें देखता हूँ तो वो अपनी उसी जगह पे खड़े हैं कि हाँ आज भी वो नेगेटिव थॉट्स को लेकर ही बैठे हैं, अरे यार Dentistry में कुछ नहीं है। लेकिन मैंने उनकी इस बात को अपने अंदर लिया, मैंने कहा कि यार अगर ये इंसान ऐसा सोच रहा है ना और इसके जैसे 10 इंसान ऐसा सोचते हैं ना, और इवन मेरे बैच में भी ऐसा सोचते हैं ना कि यार Dentistry का स्कोप नहीं, तो सोचो 100 में से 80 बच्चे ऐसा सोच रहे हैं और 20 बच्चे ही हैं सिर्फ, तो कंपटीशन तो मेरा इनसे 20 बच्चों में ही है और 20 बच्चे सोच रहे हैं सिर्फ ऐसा, तो स्कोप कितना ज़्यादा है कि सिर्फ 20 लोग ही काम सीखना चाहते हैं, बाकी 80 लोग तो डिमोटिवेट होकर ऑलरेडी बैठे हैं। कभी भी काम ये सोच के मत सीखना कि यार मेरे दोस्त ने ये सीख लिया तो मुझे भी यही सीखना है। लाइक, अ, अभी आपके दोस्त को नॉर्मल आरसीटी करने भी नहीं आती, वो इम्प्लांट का कोर्स करने चला गया, उसने INSTAGRAM पे पोस्ट डाला कि यार मैं तो, अ, इम्प्लांट का कोर्स कर रहा हूँ। आपने उसका INSTAGRAM पोस्ट देखा और आप सोचे यार मुझे भी इम्प्लांट का कोर्स करना है। तो ये सोच के कभी भी डिमोटिवेट मत होना कि वो ऐसा कर रहा है तो मुझे भी ऐसा करना है। अगर आप दूसरों को कॉपी करते रहोगे तो आप हमेशा डिमोटिवेट ही फील करोगे। ऐसा मैंने खुद किया है और मैं खुद पछता कर आपको बता रहा हूँ। किसी के साथ कंपेयर मत करो।
अपनी चीज़ें करते रहो, एक टाइम ऐसा आएगा आप जब पीछे मुड़ के देखोगे ना तो आपको खुद पे प्राउड होगा कि अच्छा किया मैंने ये चीज़ सही टाइम पर कर ली। देखो, मुश्किल आएगी, प्रॉब्लम्स आएंगी, सारी चीज़ें होंगी, ऐसा नहीं है कि कोई स्मूथ जर्नी निकलने वाली है। मैं ये आपको पहले ही बता दूं, नथिंग विल बी स्मूथ। उतार चढ़ाव आएंगे, प्रॉब्लम्स बहुत आएंगी, स्ट्रेस भी आएगा, एनजाइटी भी होगी, हो सकता है थोड़ा बहुत डिप्रेशन भी आ जाए, लेकिन कभी भी अपनी होप को लूज मत करना। स्कोप है Dentistry में, ब्रैकेट में अच्छे डेंटिस्ट की ज़रूरत है, तो वो बनिए और लाइफ में आगे बढ़िए। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज का वीडियो मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। This is doctor Sunil signing off.